अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। चलिए अब हम अलग अंदाज में होली इस पाठ के लेखक पवन चौहान इनका परिचय देखेंगे। पवन चौहान का जन्म 3 जुलाई 1978 को हिमाचल प्रदेश के मंडी गांव में हुआ। वह पेशे से एक शिक्षक है। 2001 में उनका पहला फीचर दैनिक भास्कर में प्रकाशित हुआ और यहीं से उनकी लेखन की शुरुआत भी हुई। उनकी बाल कहानियाँ जिनमें बाल वाटिका, नन्हे सम्राट, बच्चों का देश, बालवाणी, बाल की किलकारी, बाल भूमि, बाल भास्कर इत्यादि उल्लेखनीय है। उनकी लिखी पुस्तकें जिनमें किनारे की चट्टानें जो एक कविता संग्रह के रूप में है और दूसरी भोलू भालू सुधर गया बाल कहानी संग्रह है। इनको बहुत सारे सम्मानों से भी सम्मानित किया गया है, जैसे चयन कविता सम्मान, हिंदी साहित्य भूषण सम्मान, हिमतरु राज्य सम्मान शामिल है। 2015 में Maharashtra के पाठ्यक्रम की हिंदी सुगम भारती 7वीं कक्षा में उनकी बाल कहानी अलग अंदाज में होली को शामिल किया गया है।